दोस्तों अगर आपने खुदा हाफिज मूवी देखी है तो आप एक्ट्रेस सिवालीका ओबरोय को जरूर ही जानते होंगे जिनोंने इस मूवी में नर्गिस का रोल निभाया था वहीं सिवालीका ओबरोय बॉलीबुड की ग्लेमरेस एक्ट्रेस में से एक बन गई है आपका स्वागत है दोस्तों हमारी लाइफ इस्टैल सिरीज की 20 वीडियो पर जिसमें हम जानेंगे एक्ट्रेस सिवालीका ओबरोय के बारे में पर इससे पहले अगर आप हमारे चैनल आ 1996 को मुंबई महराष्ट में हुआ था और 2020 के हिसाब से इनकी एज हो चुकी है 24 साल यह प्रोफेशन से एक एक्ट्रेस अव मॉडल है इन्होंने अपनी स्कूलिंग आरिया विद्या मंदिर स्कूल और जमना बाई नर्स स्कूल मुंबई से पूरी की इसके बाद इन्होंने अपनी गर्जिवेशन मुंबई इन्युवर्सिटी से इंग्लिस एंड साइकोलोजी से पूरी की दोस्तों सिवालिका ओबरोय ने अपनी गर्जिवेशन पूरी करने के बाद नादिया वाला गेंडसन इंटर्टेंडमेंट प्रोडक्शन कंपनी के लिए काम करना शुरू वहीं साल 2014 की सलमान खान इस्टारर मुवी कीक और 2016 की अक्षे कुमार इस्टारर मुवी हाउसपुल 3 के लिए सिवालिका ने अज असिस्टन डिरेक्टर काम किया है इसके बाद सिवालिका ने मुवीस के लिए अडिशन देना शुरू किये और कुछ एड्स और मॉडलिंग असाइमेंट में काम किया इन्होंने साल 2019 में ये साली आसकी फिल्म से बॉलिवुड में अपना डेब्यू किया जिस फिल्म में इनके साथ वर्धन पूरी भी एक्टिंग कर रहे थे इस फिल्म को अमरीस पूरी फिल्म और पेन इंडिया लिमिटेड ने प्रिड्यूस किया इसके बाद सीवालिका अबरोय साल 2020 में खुदा हाफिस फिल्म में नजर आई जिस फिल्म में उनके साथ विद्दू जामवाल दिखे इस फिल्म में सीवालिका ने नर्गिस का रोल निभाया था उनकी ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होट इस्टार में रिलि सुमीर अबरोय है जो की एक बिजनेसमैन है इनकी मा का नाम सरीना अबरोय है जो की एक टीचर है दोस्तों बात करें सीवालिका अबरोय के बॉइफरेंड की तो उनका नाम है करम राजपाल जो की एक एक्टर है दोस्तों बात करें सीवालिका अबरोय के हाउस की तो ये मु दोस्तों सिवालिका अबरोय के अवोर्ड अचीवमेंट के बारे में बात करें तो इनको अपनी पहली डेबियू फिल्म ए साली आसकी के लिए फिल्म फियर अवोर्ड पर बेस्ट फिमेल डेबियू का मिला था दोस्तों सिवालिका अबरोय के इंकम की बात करें तो ये एक मुवी करने के लिए 1.5 से 2 करोड रूपे लेती हैं वहीं अगर हम इनकी नेट वर्थ की बात करें तो है करिब 2 मिलियन डॉलर यानी 12 से 13 करोड रूपे यह रही दोस्तों सिवालिका अबेरोई की लाइप इस्टाइल वीडियो आप अगला वीडियो किस सेलिब्रिटी के उपर देखना चाहेंगे यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक आउ सेयर जरूर करिएगा